Welcome back guys, इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं ऑटोमेटिक कोबलस्टोन जनरेटर, जिसके लिए रिक्वायर्ड आइटम्स आपकी स्क्रीन पर हैं। सो गाइस, ये सब आइटम आपको चाहिए इस ऑटोमेटिक कोबलस्टोन जनरेटर को बनाने के लिए। उसके बाद गाइस हमें इसको फाइव ब्लॉक्स हाई रखना है। फाइव ब्लॉक्स हाई बनाने के बाद हमें यहाँ पर एक फोर बाई थ्री का प्लेटफॉर्म बना लेना है। उसके बाद गाइस हमें इसके चारों कॉर्नर्स पर एक एक कोबलस्टोन लगाना है और सेंटर वाले ब्लॉक को एक ब्लॉक एक्सपेंड करके उसके ऊपर दो ब्लॉक्स हाई की एक वॉल बना लेनी है और उसके ऊपर से कवर कर देना है। सो गाइस सेम स्टेप हमें दोनों साइड रिपीट करना है। दूसरी साइड भी ऐसे ही सेम वॉल बनानी है और उसे ऊपर से कवर कर देना है। और इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर पिस्टन लगाने हैं अपनी साइड फेस करते हुए। इसके बाद गाइस हमें वाटर बकेट चाहिए। वाटर बकेट से हमें इन दोनों ब्लॉक्स पर, एक लेफ़्ट साइड और राइट साइड वाले ब्लॉक्स पर वाटर डाल लेना और इसे टेम्परेरीली बंद कर देना। इसके बाद गाइस आपको इसे दोनों साइड से वन ब्लॉक हाई करना है और इसके ऊपर से एक और कोबलस्टोन लगा देना है। ये नीचे वाले कोबलस्टोन नहीं तोड़ने हैं, इसकी जगह हम कोबलस्टोन लगा रहे हैं। ये वाले कोबलस्टोन गाइस मिस्टेक से टूटे थे, आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है, आपको बिल्कुल ऐसे ही बनाना है जैसे मैं बना रहा हूँ। और उसके बाद गाइस आपको पिस्टन के ऊपर से भी कवर कर लेना है और यहाँ पर आपको दो लावा बकेट डाल देनी है। सो गाइस इसके बाद हमें पिस्टन के नीचे ब्लॉक्स का एक प्लेटफॉर्म बना लेना है, आप जितना मर्जी लॉन्ग कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर सेंटर में एक ब्लॉक रखना है और उसके बाद लेफ़्ट और राइट साइड पर दो ब्लॉक्स लगाने हैं और नीचे वाले दोनों ब्लॉक्स तोड़ देने हैं। और यहाँ पर एक रेड stone टॉर्च लगानी है और ऊपर में एक रिपीटर लगा देना है। और उसके बाद रिपीटर को गाइस हमें थ्री टिक्स डिले पर रखना है और यहाँ पर एक रेड stone प्लेस करना जिसे कि हम पिस्टन से कनेक्ट करेंगे, दोनों पिस्टन से कनेक्ट करना है। और अभी आप देख सकते हैं कि गाइस हमारा जो stone जनरेटर है वो शुरू हो चुका है। सो गाइस हमें एक चीज़ याद रखनी है कि हमारा जो रेड stone रिपीटर है उसे हमें थ्री टिक्स डिले पर रखना है। अगर हम उसे डिले पर नहीं रखेंगे तो हमारा ये जो ऑटोमेटिक कोबलस्टोन जनरेटर है ना, ये काम नहीं करेगा सही तरीके से। और अब गाइस आप देख सकते हैं कि ये पूरा इलेवन ब्लॉक्स लॉन्ग तक जा चुका है, इससे आगे ये नहीं जाएगा। और अभी हमें इसके बिल्कुल एक ब्लॉक नीचे ऐसे ये कोबलस्टोन के लाइन बना लेनी है और उसके ऊपर पिस्टन पिस्टन प्लेस करने हैं जो कि हमारी साइड फेस करेंगे।
सो गाइस अभी हमने पिस्टन प्लेस कर दिया है। पिस्टन प्लेस करने के बाद हमें गाइस उसके एक ब्लॉक नीचे ऐसे ही फिर से कोबलस्टोन का एक प्लेटफॉर्म बना लेना है जिसके ऊपर हम रेड stone प्लेस करेंगे। हर पिस्टन के पीछे हमें रेड stone प्लेस करना है ताकि सारे पिस्टन कनेक्ट हो जाएं। इसके बाद गाइस हमें सेंटर वाले पिस्टन के पीछे से ऐसे ही एक कोबलस्टोन की लाइन बनानी है और सेम स्ट्रक्चर बनाना है जैसे कि हमने पिछली बार बनाया था। और इसके बाद हमें सेंटर में एक ब्लॉक लगाना है और दोनों साइड से नीचे से इसके एक ब्लॉक तोड़ देना है। और उसके बाद गाइस हमें यहाँ पर रेड stone टॉर्च लगानी है और इस बार गाइस हमें रेड stone रिपीटर पर डिले नहीं रखना है और यहाँ पर एक रेड stone प्लेस करके हमें इसको पिस्टन से कनेक्ट कर देना है। सो गाइस अभी आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो कोबलस्टोन जनरेटर है ये वर्क कर रहा है। सो गाइस जब हमारे पिस्टन बंद हो जाएंगे तब हमें इसको साइड से बिल्कुल ऐसे ही कवर करना है। मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, आप देख लेना कि कैसे कवर करना है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमने इसे कवर कर दिया। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर एक एट ब्लॉक लॉन्ग कोबलस्टोन का प्लेटफॉर्म बनाना है जिसे मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके अभी दिखा देता हूँ। सो गाइस हमने कोबलस्टोन का ये प्लेटफॉर्म बना लिया है। इसके बाद गाइस हमें वाटर बकेट से हर ब्लॉक पर वाटर डालना है और गाइस आपका फ्लो बिल्कुल सही होना चाहिए। आप देख सकते हैं गाइस ये फ्लो बिल्कुल सही है, आपका भी फ्लो बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। और इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर इसके नीचे एक और प्लेटफॉर्म बनाना है जो एट ब्लॉक्स लॉन्ग होगा। सो गाइस इसे भी मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ कि आपको ये प्लेटफॉर्म कैसे बनाना है।
सो गाइस अभी हमने ये प्लेटफॉर्म बना लिया है। इसके बाद गाइस जहाँ पर अगर वाटर रुका है उसके नीचे का एक एक ब्लॉक तोड़ देना है ताकि ये फ्लो आगे भी कंटिन्यू हो। सो गाइस अभी हमें इसे दो ब्लॉक्स और एक्सपेंड करना है। सो गाइस इसके बाद हमें दोनों साइड पर ऐसे ही वॉल बनानी है। एक साइड हमने बना लिया, अब हम दूसरी साइड बनाएंगे। सो गाइस दोनों साइड की वॉल की हाइट सेम होनी चाहिए। सो गाइस अभी आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो फ्लो यहाँ से ठीक नहीं है, इसलिए हमें इसे भी ठीक करना पड़ेगा। सो गाइस अभी आप देख सकते हैं कि हमने ये फ्लो ठीक कर दिया है। सो गाइस इसके बाद यहाँ पर हमें एक प्लेटफॉर्म बनाना है, जिसे कि मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। सो गाइस अभी हमने वाटर का फ्लो सेट कर दिया है। इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर एक लार्ज चेस्ट लगानी है और इससे होपर को कनेक्ट कर देना है ताकि हमारी जो आइटम्स हैं वो सीधा चेस्ट में जाएं। इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर एक ब्लॉक लगा देना है ताकि हमारी जो आइटम्स हैं वो वाटर के फ्लो के साथ आगे ना जाएं, सीधा होपर में जाएं। सो गाइस अभी हमें यहाँ पर फर्नेस लगाने हैं कोबलस्टोन स्मेल्ट करने के लिए। इसके बाद गाइस हमें नीचे एक लार्ज चेस्ट लगा लेनी है और फर्नेस को ऊपर वाली लार्ज चेस्ट से होपर के साथ कनेक्ट कर देना है और नीचे वाले चेस्ट को भी फर्नेस से कनेक्ट कर देना है और फर्नेस में हमें फ्यूल डाल देना है। सो गाइस इसके बाद हमें सेंटर वाली लाइन में फोर ब्लॉक छोड़कर एक ऑब्सीडियन लगा लेना है नीचे वाली साइड में, और ऊपर वाले ऑब्सीडियन को गाइस मैंने एक मार्क लगाने के लिए रखा था। सो गाइस इसे आप तोड़ सकते हैं और उसके बाद हमें थोड़ी हाइट पर जाना है। इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर एक कोबलस्टोन प्लेस करके बाकी कोबलस्टोन हटा देने हैं।
इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर इलेवन बाई टू का एक कोबल stone का प्लेटफॉर्म बना लेना है। और इसके बाद गाइस हमें यहाँ पर सेवन रिपीटर सेम डायरेक्शन में प्लेस करने हैं और उसके बाद हमें ऑपोजिट डायरेक्शन में सेवन रिपीटर दोबारा से प्लेस करने हैं और इन्हें रेड stone से कनेक्ट कर देना है। अब गाइस रिपीटर को पावर देने के लिए हमें यहाँ पर रेड stone टॉर्च लगानी है और एक रेड stone हटाकर उस पर दोबारा रेड stone लगा देना है ताकि ये पावर जो है वो रिपीट होती रहे। और हमें इसे थ्री टिक्स ढीले पर रखना है और यहाँ पर एक डिस्पेंसर लगा देना है। इसके बाद गाइस हमें डिस्पेंसर में टी एन टी डाल देने हैं और सभी रिपीटर्स को फुल टिक डीले पर रख देना है। और अभी हम इसे डिस्पेंसर से कनेक्ट कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा फार्म बिल्कुल वर्क कर रहा है। और अभी हम चेक करते हैं कि stone हमारे चेस्ट में आए कि नहीं। आप देख सकते हैं कि हमारे चलाते ही टू stone आ चुके हैं और बाकी के stone हमारे फर्नेस में हैं। सो गाइस अभी हमें अगर इस मशीन को रोकना है तो उसके लिए आप यहाँ पर लीवर लगा सकते हैं जहाँ जहाँ। ऐसे ही गाइस हमें बाकी दोनों रिपीटर्स के पास भी लीवर लगा देना है ताकि हम उसको भी स्टॉप कर सकें। सो गाइस ये हमारा लास्ट है, यहाँ पर भी हमने लीवर लगा दिया और हमारी मशीन स्टॉप हो चुकी है। और अभी हम देख सकते हैं कि हमारा सिक्सटीन stone कलेक्ट हो चुके हैं और बाकी के फर्नेस में हैं। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को दबाना मत भूलें।